kamana aur bhay. हर आदमी हर समय भयभीत है। भय के मूल में है क्या? आदमी भयभीत क्यों होता है? कामना के कारण। जितनी कामना होगी, इच्छा, चाहना, उतना ही आदमी भयभीत होगा और उतना ही आदमी अशांत होगा। भय कामना का छोटा भाई है और अशांत कामना की जुड़वा बहन है। जहाँ कामना होगी वहाँ अशांति होगी ही, नियम है। अशांति कामना को छोड़ करके रह नहीं सकती और कामना भी बिना अशांति के रह नहीं सकती। और जितनी कामना उतना भय। भय का मूल कारण कामना। कामना का मूल कारण क्या है? कामना होती क्यों है? राग के कारण। राग के मूल में है अज्ञान। सब एक दूसरे से लगे हुए हैं, एक व्यवस्था है। जितना अज्ञान होगा, अज्ञान का मतलब अनपढ़ होना नहीं है। अज्ञानी कोई है तो अनपढ़ होना नहीं है। अनपढ़ भी ज्ञानी हो सकता है और खूब पढ़े लिखे लोग भी अज्ञानी हो सकते हैं। अज्ञान का मतलब है तथ्य को न समझना, जो हकीकत है उस हकीकत को न समझना, गलत समझ लेना, ये अज्ञान है।
अज्ञान जितना होगा, दुनिया के प्राणी पदार्थों के प्रति, धन दौलत पद अधिकार सम्मान के प्रति उतना ज़्यादा राग होगा, और जितना राग होगा उतना ही पाने की kamana होगी, और जितना जितनी kamana होगी फिर उतना भय होगा। इस प्रकार से ये क्रम चलता है। अज्ञान से ये लगता है कि शरीर मेरा है या मैं शरीर हूँ, तो इसको सुख पहुँचाने के लिए दुनिया के पदार्थों में राग होता है। अब राग से तो चीज़ें मिलेगी नहीं, तो kamana होगी, और मिलेगी चित्त फिर छूट न जाए, भय होगा, चिंता होगी। और सही ज्ञान हो जाए, तथ्य बोध हो जाए, तो अज्ञान तो मिट जाएगा। अज्ञान मिटा तो राग मिटा। हम कुछ भी का प्रयत्न कर लें, बिना सच्चा बोध हुए अज्ञान मिटेगा नहीं। सहज उदाहरण है, कुछ भी प्रयत्न करें, बिना प्रकाश जलाए अंधकार दूर नहीं होना है। पूजा करें, पाठ करें, नाम जपें, हवन करें, तर्पण करें, गंगा नहाएं और जितने देवी देवता और सब भगवान का भगवान, जितने भगवान भवानी सबके नाम जपें, बिना प्रकाश जलाए अज्ञान जलाए अंधकार दूर नहीं होना है। और कुछ ना करके केवल प्रकाश जला लें, अंधकार दूर हो गया। ऐसे ही धर्म के नाम पर चाहे जितना कर लिया जाए, जब तक सही ज्ञान नहीं होगा अज्ञान मिटेगा नहीं, और अज्ञान मिटा नहीं तो राग नहीं मिटेगा। राग बना बना कर हम अपने को बांधते चले जाते हैं।
जितने, जितना राग होता है फिर कामना होती चली जाती है। तो पहले हमें तथ्यबोध प्राप्त करना होगा। अज्ञान हमारे भीतर है, इस अज्ञान को दूर करना होगा। अज्ञान को दूर करने के लिए सबसे पहले ये स्वीकार करना होगा कि मैं अज्ञानी हूं, और बहुत हिम्मत का काम है अपने को अज्ञानी मानना। मेरे भीतर अज्ञान है यह स्वीकार करना बड़ी हिम्मत का काम है। नीतिज्ञ नीतिज्ञ वेदज्ञ अपि भवन्ति शास्त्रज्ञ ब्रह्मज्ञ अपि लभ्य स्वज्ञान ज्ञानिनो विरला। ये अप्पय दीक्षित ने कहा। नीति के जानने वाले, नियत ज्योतिष के जानने वाले, शास्त्रों के जानने वाले, वेदों के जानने वाले बहुत हैं। ब्रह्मज्ञ अभिलभ्य, ब्रह्म को जानने वाले, ब्रह्म की व्याख्या करने वाले भी मिलते हैं बहुत, लेकिन स्वज्ञान ज्ञानिनो बिरला, अपने अज्ञान को जानने वाला कोई बिरला है। तो मैं अज्ञानी हूं, मेरे भीतर अज्ञान है, जब तक ये स्वीकृति नहीं होगी अज्ञान मिटाने का काम कैसे होगा? पढ़ाई लिखाई को हम ज्ञान मान लेते हैं, कुछ शास्त्रों को रट लिए ज्ञान मान लिए, कुछ प्रवचन करना सीख लिए, बोलना सीख लिए, लिखना सीख लिए, अपने को हमने ज्ञानी मान लिया। ज्ञानी हैं, ठीक है, प्रवचन करते हैं, अच्छी बात, कोई पुस्तक लिख लेते हैं, लेख लिख लेते हैं, अच्छी बात है, शास्त्रों को याद कर लिए, अच्छी बात है, और उनके कारण से आप ज्ञानी हैं तो दुखी क्यों है भाई, भयभीत क्यों है? यदि ज्ञानी भयभीत है, ज्ञानी दुखी है, तो अज्ञानी के लिए फिर रास्ता ही बंद हो जाएगा। सही ज्ञान का अर्थ है दुख और भय का मिटना।
अज्ञान, अज्ञान क्या है? यहाँ गुरुदेव ने लिखा है कि मैं शरीर हूँ अथवा शरीर मेरा है, ये भाव ही अज्ञान है। और यहीं से तो सारी कामना शुरू होती है और यहीं से सब, यहीं से सारा भय शुरू होता है। शरीर सुंदर है, शरीर में सुख है, ये भाव अज्ञान है। और यहीं से कामना भी शुरू हो जाती है। तो जब तक मैं शरीर हूँ, शरीर में सुख है, शरीर में सौंदर्य है, ये भाव मिटेगा नहीं, तब तक अज्ञान दूर नहीं हो सकता। और अज्ञान दूर नहीं हुआ तो, तो फिर न कामना मिटेगी, न राग, न भय, न दुख। शुद्ध आत्मबोध की आवश्यकता है। अशुद्ध आत्मबोध भी सहज नहीं हो सकता। निष्पक्षता की आवश्यकता है। जितना जितना आत्मबोध होता जाएगा उतना उतना मन बाहर से हटता चला जाएगा, मन का राग टूटता चला जाएगा। बिना आत्मबोध के मन का राग टूटेगा नहीं, बिना आत्मबोध के अहंकार निवृत्त नहीं होगा, अहंकार दूर नहीं होगा। सारा संबंध शरीर जनित है। और विचार करें तो शरीर नश्वर तो है ही, विजाति है, लेकिन तादात्म्यता है उसके प्रति। और तादात्म्यता होने के कारण से तो राग होता है। शरीर तो है प्रारब्धवश बना हुआ है, लेकिन शरीर से और जीव से मौलिक संबंध क्या है? दोनों में, दोनों में कोई मौलिकता तो है नहीं। दोनों का संबंध मान्यता का है, राग का, अज्ञान का है। अज्ञान से कर्म बनते हैं और कर्म से फिर प्रारब्ध अनुसार शरीर बनता है। तो शरीर को तो मिटाया नहीं जा सकता अभी, और तो अपने आप मिट जाएगा।
लेकिन शरीर भाव, शरीर के प्रति जो ज्ञान है, इसे तो मिटाया जा सकता है। और सारी साधना इसी के लिए करना है। शरीर प्रति जो मैं बुद्धि है, उस मैं बुद्धि को मिटाने के लिए। मैं बुद्धि मिट गई तो राग खत्म, राग खत्म तो कामना खत्म, कामना खत्म तो भय खत्म। अब पहले ही ये, ही ये बात पर विचार कर लिया गया है कि शरीर में न सुख है और न सौंदर्य है, एक भ्रम है, एक कल्पना है। जिसके प्रति मन में शत्रुता का भाव होता है वो हमें सुंदर लगता ही नहीं है। स्वस्थ से युवक से युवक का युवती हो, जिसको लो, लोग कहते हैं सर्वांग सुंदर, सर्वांग संपन्न, लेकिन हमारे मन में उसके लिए शत्रुता का भाव है, तब वो सुंदर लगेगा ही नहीं, उधर देखने का भी मन नहीं कहेगा। और मित्रता का भाव है, अपनत्व का भाव है, तब चाहे जैसा भी हो, कितना कुरूप हो, बदरूप हो, काला कलोटा हो, लेकिन वो लगेगा बड़ा सुंदर, बड़ा प्यारा। ये क्या है? एक मान्यता ही तो है। सौंदर्य की अपनी एक मान्यता होती है। वही बात कहानी है। लंका विजय के पश्चात जब राम सभी लोगों को लेकर लौटे, तब कहते हैं कि कुछ दिन किस किस किष्किंधा में रुके, तो वहाँ की नारियों ने सोचा कि वो सीता कितनी सुंदर है, जिसके लिए राम ने इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी, इतने किया है।
तो वहाँ की नारियाँ जो बांदरी थी वो सीता से मिली। हमने कहा हाँ सीता बहुत सुंदर है, तभी तो इसलिए तभी तो रावण हर करके ले गया था। हाँ सुंदर तो है लेकिन कोई पूंछ नहीं है ना, उसमें सुंदरता में थोड़ी कमी है। यदि पूंछ होती तो और बड़ी सुंदर होती। एक कहानी है, क्योंकि कहानी के अनुसार से जैसे वो तो बांदरी तो बांदरी में पूंछ होती है। तो ये क्या है? एक, एक मान्यता। तो शरीर और संसार में न सुख है न सौंदर्य, और उनका संबंध नित्य भी नहीं है। और जिनका संबंध नित्य ही, नित्य है ही नहीं, अल्पकालिक है, उसकी कामना कर कर के अपने को दुखी बनाए रखना, तो इसे ये तो घोर अज्ञान है ही, और ये हम करते हैं। अब यहीं से तो सारा भय शुरू होता है। अनुकूलता है, बाहर कितनी भी अनुकूलता, वो प्रतिकूलता में बदल जाना है। तब अनुकूलता की कामना करने की भी जरूरत क्या है? और जिनका संयोग होगा उनका वियोग भी तो होगा। सारे संयोग का अंत वियोग में है। सर्वे क्षयांता निचया पतनांता समुच्छ्रया संयोग अभिप्रयोगांतम मरणांतम ही जीवितम। ये वाल्मीकि रामायण में आता है। सर्वे क्षयांता निचय, सभी संग्रहों का अंत विनाश है। सारी उन्नतियों का अंत पतन है। सारे संयोगों का अंत वियोग है और जन्म का अंत मौत है। सदगुरु कबीर बिल्कुल सरल भाषा में कह देते हैं, जो उगे सो आथवे, फूले सो कुम्हिलाए, जो चुने सो ढही पर, जन्मे सो मरी जाए। तो कोई भी संयोग ऐसा नहीं है जो स्थायी हो। सारा संयोग अल्पकालिक। जिन वस्तुओं की हम कामना करते हैं या जिनकी कामना कर कर के मन हमेशा परेशान रहता है, सोचे थोड़ा विवेक करके कि उनसे हमारा संबंध कब तक रहेगा।
क्या सदैव के लिए संबंध रहेगा? तो जैसे आज हमारा संबंध नहीं है, उनसे संयोग नहीं है, मिल भी जाएगा तो कब तक रहेगा, कब तक साथ बना करके हम रखेंगे? तो संयोग का अंत तो वियोग में होना ही होना है। इसलिए कहा जाता है जो व्यक्ति मिलन में बिछड़न को, संयोग में वियोग को, आदि में अंत को और अनुकूलता में प्रतिकूलता को देख लेता है, वह किसी में भी राग और मोह बनाकर अपने को बांधता नहीं है। क्योंकि अंत होने वाले परिणाम को देख लिया गया ना, तो फिर मोह होने का कोई कारण ही नहीं रहेगा। मोह होने का कारण है, हम मानते हैं इनका हमारा संबंध स्थायी रहेगा। पहले से मान लें कि संबंध स्थायी रहेगा ही नहीं, तो जब वियोग होगा तो दुख नहीं होगा। लेकिन अज्ञान उसको स्थायी मान लेता है, इसलिए सदैव कामना बनाए रहता है और हमेशा भयभीत रहता है कि ये छूटे ना, छूटे ना, छूटे ना। अनुकूलता का मोह, हर समय अनुकूल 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 का जो मोह है, यही अनुकूलता का मोह प्रतिकूलता का भय पैदा करता है। ये नियम है। सम्मान के लिए जितना ज्यादा मोह होगा और उतना ही अपमान का भय ज्यादा होगा। सम्मान के लिए मोह नहीं है तो अपमान का भय सताएगा नहीं। अपमान के भय से बचना है तो सम्मान का मोह छोड़ना होगा, सम्मान की कामना छोड़ना होगा। सम्मान कामना छोड़ दो, कोई हमारा सम्मान करे ये भाव लाओ ही मत मन में, तो कोई हमारा अपमान भी न करे ये भय होगा क्यों? राग का संयोग का मोह छोड़ दो तो वियोग का भय सताएगा क्यों? जिस जिस भय से बचना है उस इस चीज का मोह छोड़ते चले जाओ।
जीने का मोह ना हो तो मरने का भय नहीं होगा। जीने का मोह जितना प्रबल, मरने का भय उतना प्रबल। और जीवन का कोई ठिकाना है नहीं। जानते हैं, हमारी आंखों के सामने से ही रोज लोग उठ उठ करके जा रहे हैं, लेकिन जीने का मोह कम नहीं होता है। और यही मौत का भय, मौत हमेशा, मौत का भय हमेशा सिर पर सवार। यहाँ लिखा भी गुरुदेव ने कि जीने की कामना से मरने का भय, मान की कामना से अपमान का भय, सुख की कामना से दुख का भय, संयोग की कामना से वियोग का भय और अनुकूलता की कामना से संयोग का भय होता है। और सारे भय के मूल में क्या है? शरीर की कामना। सारे भय का केंद्र शरीर। और शरीर ही कब खत्म हो जाए पता ही नहीं है। जब तक शरीर है तब तक सुख से कैसे जिए, निर्भय होकर कैसे जिए, इस पर आदमी विचार नहीं करता। रोग हो जाएगा तो क्या होगा, ये होगा तो क्या होगा, अनावश्यक सोच लेता है। रोग है नहीं, लेकिन पहले से भयभीत। बुढ़ापा आया नहीं है, पहले से भयभीत। अपमान हुआ नहीं है, पहले से भयभीत। घोर अज्ञान और भयंकर मोह की पहचान है। सोचना यह भी है, जिस शरीर के लिए इतना मोह है, इतना मोह है, उस शरीर संबंध से मिलता क्या है और क्या मिल रहा है? केवल दुख, चिंता, भय, परेशानी।
अब है शरीर तो व्यवस्था तो करना है, लेकिन आखिर इससे मिलता क्या है? सारी उपाधियों का घर शरीर ना होता तो उपाधियां कहाँ से आती? शरीर ना होता तो दुख कहाँ से आता? थोड़ा सा विचार करने की आवश्यकता है। लेकिन अज्ञान इतना ज़्यादा है, प्रबल है, मोह इतना प्रबल है कि इससे हम अलग हट करके एक विचार करना ही नहीं चाहते। नाश होने की संभावना मात्र से बात सुन करके ही अत्यंत दुखी और पीड़ित हो जाते हैं। भयंकर मुंह, भयंकर मुंह। तो सारा संसार देखो, भय भय भय, जितनी प्रियता होगी उतना भय ही होगा। पहले कहा गया कि राग भय का कारण, राग के मतलब प्रियता है, जहां जहां प्रियता है वहीं वहीं भय है, और जहां प्रियता नहीं है वहां भय कहाँ है? तो इसलिए वैसे देखो विचार करके तो निर्भयता है कहाँ? भर्तृहरि जी ने तो कहा है वैराग्य में वा भयम, वैराग्यम एवं अभयम, वैराग्य में ही निर्भयता है। बाकी उन्होंने तो बहुत गिनाया है कि भोगे रोग भयम, कुले च्युति भयम, मृत्यु निर्पालाद भयम, माने दैन्य भलम, बले रिपु भयम, कायकृतांताद रूपे कायकृतांताद भयम, और नहीं हम हम रूपे जरा भयम, शास्त्रे वाद भयम, गुणे खल भयम, कायकृतांताद भयम, सर्वम इसके नीचे सर्वम वस्तु भयान्वितम भुवि निर्णाम वैराग्यमेवा भयम। भोग में रोग कब है? जितना भोग भोगोगे शरीर रोगी ना हो जाए, और रोगी तो होना ही है। जिस चीज का भोग ज्यादा खाते जाओ बस रोगी बनते चले जाओ। जिनको जल्दी रोगी होना है वो ज्यादा खाना शुरू कर दे, और जिनको बैठे बैठे खाना है वो ज्यादा खाना शुरू कर दे, फिर शरीर रोगी हो गया तो काम भी नहीं करना पड़ेगा, सब संसार काम धाम से भी छुट्टी, और खाने को बैठे बैठे खाटिया में मिलता रहेगा।
खाना भी तो भोग ही है। तो हर भोग में रोग है। भोगे रोग भयम, कुले च्युति भयम, कुल में च्युति का पतन का भय है कि लड़का कहीं बहक न जाए, लड़की बहक न जाए, बहू वह न हो जाए, पतन का भय। जितना बड़ा कुल उतना बड़ा पतन का भय, जितना बड़ा परिवार उसमें भी कोई ना कोई डर रहेगा। कुले च्युति भयम, वृत्ति नेपालाद भयम। अब पैसा ज़्यादा हो गया तो राजा का भय, आजकल सरकार का भय, टैक्स का, चोरी डाका का भय। पैसे के बिना काम नहीं चलता है किसी का, किसी के पैसा नहीं। लेकिन पैसा आदमी को निर्भय बना देगा ऐसा नहीं है। गरीबी में निर्भयता हो सकती है, अमीरी में निर्भयता नहीं होगी। अमीरी में पहरेदार रख सकते हो, अमीरी में में अंगरक्षक बॉडीगार्ड रख सकते हो। और पहरेदार और बॉडीगार्ड रखना ही क्या है? भय का भय। गरीब को बॉडीगार्ड की जरूरत क्या है? एक उदाहरण से बिल्कुल बिल्कुल सरल बात है। कोई आदमी है, कुछ भी पैसा नहीं है पास में, फूटी कौड़ी भी नहीं है, रास्ता चलेगा, चाहे रास्ता सुनसान हो, अंधेरा रा, रास्ता हो, चलेगा, कोई भय नहीं होगा। लेकिन ज़्यादा नहीं, मात्र हजार रुपया हो जाए तो थोड़ा सा भय हो जाएगा। वो हजार रुपये का भय, थोड़ा भय होगा, हजार रुपये पास में कोई लेना। और कोई पाँच हजार हो जाए तब थोड़ा सा भय और बढ़ेगा। और पचास हजार हो जाए तब अकेला हूँ, अंधेरा है, सुनसान है, यहाँ वहाँ ताकता हुए घूमेगा। और पाँच लाख हो जाएगा तब नहीं, आज नहीं जाएंगे, कोई कल जाएंगे, गाड़ी मोटर व्यवस्था करेगा। पैसा तो बढ़ा, लेकिन निर्भयता कहाँ बढ़ी? भय बढ़ गया, चिंता बढ़ गई। वो उदाहरण तो बहुत प्रसिद्ध है।
एक गुरु और शिष्य एक जंगल के पास कुटी बनाकर रहते थे, दोनों अपना साधना करते थे और कुछ भीख मांग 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 करके खा लेते थे। गांव के उस पार कुछ कुछ गांव थे, जंगल उस पार कुछ गांव थे, वहाँ जाते थे, भीख मांग लेते थे और शाम को लौटते थे। छोटा मोटा जंगल रहा होगा। एक दिन दोनों गुरु शिष्य भीख मांगने गए, भिक्षा लेने के लिए। दोनों अलग अलग जाते थे। शाम को एक जगह था कि अमुक समय अमुक जगह मिलना है। दोनों गए, भिक्षाटन किए, समय हुआ, दोनों लौटे, चलने लगे। जैसे चलते वैसे चल, चलते थे, लेकिन गुरुजी आज थोड़ा जल्दी जल्दी चल रहे थे और चेला तो वैसे चल रहे थे जैसे चलते थे। चेला पिछड़ गया, गुरु जल्दी चल रहे थे। तो गुरु ने कहा, बेटा जल्दी जल्दी चलो, अंधेरा हो जाएगा। कहा कि चेला ने कहा, एक दिन भी गुरु नहीं कहते थे बेटा अंधेरा हो जाएगा, रोज ऐसे चलते ही थे हम लोग, क्या बात है। लेकिन अपने मस्ती में चलता रहा चेला। गुरु और आगे निकल के, अरे बेटा जल्दी चलो, अंधेरा हो जाएगा। फिर दौड़ कर गए, फिर थोड़ी दूर पर एक कुआं था, कहा कि यहीं पानी निकाल कर शौच आज निवृत्त हो जाते हैं, फिर निवृत्त होकर चलेंगे कुटी में। दोनों गए अपने अपने कमंडल में पानी भर करके, चेला महाराज जल्दी आ गए कि, कि अंधेरा हो जाएगा, कहीं क्या अंधेरा है। देखा गुरुजी गठरी निकाल करके तो सोने की दो सरफी मिल गई। कहा ये अंधेरा है, निकाला और कुआं में डाल दिया और उसे दो ठिकरा बांध दिया। गुरुजी भी आए, अपना निवृत्त हुए, हाथ पैर साफ के, लोटा साफ के चले। कुछ देर फिर चले। अब चेला अपनी मस्ती में जा रहा था गुनगुनाते हुए, गुरु जी आगे आगे। तो गुरु जी ने फिर कहा, अरे बेटा जल्दी चलो, अंधेरा हो जाएगा। तो गुरु ने कहा, गुरु जी अंधेरा को तो मैंने कुआं में डाल दिया है। देखा गठरी खोल करके असरफी ने, तो बेटा चाहे कुटी रहो चाहे जंगल में रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता, यहीं भी कुटी पर जा सकता है। तो बात यही है, जितना पैसा बढ़ेगा उतना भय होगा। पैसे का लोभ बढ़ेगा तो भय होगा। पैसा का उपयोग कर रहे हो, पैसा का उपयोग है, मिलता है तो रखना भी पड़ता है, लेकिन लोभ नहीं होना चाहिए। पैसा बढ़ जाए, पैसा बढ़ा सुखी हो जाऊं, सुखी नहीं हो पाओगे। कोई भी हो, चाहे साधु हो चाहे गृहस्थ हो। तो भर्तृहरि जी कहते हैं, वृत्ति नेपालाद भयम, पैसा ज्यादा बढ़ा तो नृप राजा देव है, माने दैन्य भलम, पहले कहा गया। अपने को बड़ा मानोगे तो दीनता का भय होगा, अपमान का भय होगा। दुखी होने का बढ़िया रास्ता है अपने को बड़ा मानना शुरू करो। मैं इतना बड़ा हूँ, मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मैं ऐसा योग्य हूँ, मैं इतना काम करता हूँ, मुझमें ये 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 गुण है, ऐसा बुद्धि, बस बड़ा मानना शुरू करो, बहुत आराम से दुखी रहोगे, कोई करना नहीं पड़ेगा। और हर समय लगेगा वो मेरी बात नहीं मानता, वो मेरी बात नहीं मानता, वो मेरा अपमान किया, उन्होंने मेरा ऐसा कर दिया। आदमी दुखी नहीं होना चाहता, लेकिन अहंकार का भूत और भूत और अपने बड़े मानने का भूत सिर, सिर पर सवार रखता है, तो भूत तो परेशान करेगा। मैं बड़ा हूँ, मैं बड़ा योग्य हूँ, मैं बड़ा कर्मठ हूँ, मैं बड़ा बुद्धिमान हूँ, ये भाव निकाल दे दो बिल्कुल। जो है काम करो, बड़े हैं तो आत्मकल्याण में सेवा में प्रयोग करें, उसका सदुपयोग करें। अपने बड़ा मानने का आवश्यकता क्या है? बड़ा बनने की कामना होती है तभी जितना बड़ा बन सकते हो उतना बड़ा बनो। आकाश तक चले जाओ बड़ा बनते बनते, लेकिन ऐसे नहीं बनोगे, कुछ करके बड़ा बन पाओगे, लेकिन अहंकार मत करो। जिस जितने भी अहंकार किया अपने बड़प्पन का, सब मिट्टी में मिल गए। मिलना सबको है, तो माने दैन्य भलम, मान में दीनता का भय, अपमान सम्मान में अपमान का भय तो होगा ही होगा। बले रूपी भयम, बल में शत्रुता का भय कि कोई हमें पछाड़ ना दे, कोई हमें हरा ना दे। बलवान आदमी को हर समय वो तो डराएगा, धमकाएगा, लेकिन डरता भी रहेगा। रूपे जराया भयम, सुंदरता है तो बुढ़ापा का डर, बुढ़ापा में क्या सुंदरता रह जाती है? बुढ़ापा में तो सब सुंदरता गायब, कोई पूछने वाला नहीं है। शास्त्रवादी भयम, शास्त्र ज्ञानी हो गए, शास्त्रार्थ हो गए तो वहाँ भी हारने का डर है। बहुत शास्त्र जान लिए, कोई पूछना दे, इसका भी भय बना रहेगा। और गुणे खल भयम, गुणवानों को खल को दुष्टों का भय। गुणवान होना है, लेकिन गुणवान से ज़्यादा सद्गुणी होना है। तो गुण जितने बढ़ते गए, प्रसिद्धि बढ़ती गई, तो दुष्टों का भय तो होगा ही होगा। और काया कृतांताद भय, काया में जर्जरता का भय तो होना है। भर्तृहरि जी कहते हैं सभी वस्तु में भय, वस्तु में भयपूर्ण है। सर्व वस्तु भयान्वितम।
कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसके पीछे भय ना हो। अब बस वैराग्य में भयम, वैराग्यम एवं वैराग्य में ही निर्भयता है। कुछ अपना ना माने, कहीं राग ना करें, कहीं कामना ना बना, किसी ये कामना, बिना कामना किए चीज़ें मिलती जाएगी। हम मेहनत करते जाना है, खाली कामना से काम नहीं बनेगा, मेहनत तो करना पड़ेगा, लेकिन कामना तो भय, भय से बचना है तो कामना छोड़ दे। अब वैराग का मतलब क्या है? कामना राग को छोड़ना। जितने, जिसके मन में किसी की कामना नहीं है वो भयभीत क्यों होगा? गुरुदेव जी कहा करते थे ना, नंगा नाचे फाटे का, नंगा नाचेगा तो फटेगा क्या? अरे कपड़ा पहना हो तो नाचने पर फटने का डर रहेगा, और नंगा आदमी नाच रहा है तो क्या फटेगा? तो जितने सबकी कामना छोड़ दी है, कुछ अपना किसी पर अधिकार मानता ही नहीं है, उसका भय क्यों होगा? तो इस प्रकार दुनिया का हर वस्तु देखें तो कामना करने लायक है क्या? क्या है कामना करने लायक? कामना ही करना है तो कल्याण की कामना करें, सेवा की कामना करें। लेकिन कल्याण की कामना कहाँ होती है? सेवा की कामना कहाँ होती है? जो चीज़ अपनी नहीं है कामना उसकी होती है। तो मूल बात है भय का कामना। सबसे बड़ा भय कहा गया पहले मौत का भय। कोई बचा है मौत से? जिससे बचा ही नहीं जा सकता, जो अपने अधिकार में है ही नहीं, जिसके लिए कोई उपाय ही नहीं है, उसका भय करना न हुआ दुख भोगना है। भय करके मौत से बचा जा सकता था तो चलो भाई भय कर लिया जाए, रो लिया जाए, और कुछ कर लिया जाए। लेकिन मृत्यु एक ऐसी घटना है जिससे आज तक न कोई बचा है और न आगे कोई बचेगा। मृत्यु सिर्फ एक घटना ही तो है और क्या है। तमाम घटनाएं घट रही है, वैसे मृत्यु भी घट, मृत्यु भी घट जाएगी, वो हमारे हाथ में है नहीं, कब आएगी ये भी पता नहीं है। लेकिन आदमी के मन में हर समय मौत का भय सवार, मौत से भीत है आदमी, हमेशा डरा हुआ। और कुछ भी उपाय, कुछ, कुछ भी उपाय करें बचा जा नहीं सकता है। तो मृत्यु का भय करना तो बेकार है, एकदम बेकार होते हुए भी सबके सिर पर सवार, सबके सिर पर सवार। बार बार ये बात कही जाती है कि अपने को हर समय संयम से, सावधानी से, परहेज से रहना है जरूर, लेकिन एक बात का निश्चय हर आदमी के मन में होता है, आदमी नहीं तो जो साधक है उसके बारे में तो ये निश्चय जरूर होना चाहिए कि जब तक प्रारब्ध पूरा नहीं होगा तब तक मुझे कोई मार नहीं सकता, तब तक मौत हो नहीं सकती। और जिस दिन मौत आ जाएगी, जिस दिन प्रारब्ध पूरा हो जाएगा, दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं सकती। मौत से पहले कोई मार नहीं सकता और मौत आने पर कोई बचा नहीं सकता। तब भय क्यों? केवल अज्ञान, प्रबल मोह शरीर के लिए, जीने की कामना, जीने की कामना छोड़ दें तो भय खत्म। पहले कहा गया कि हर आदमी भयभीत है, मूल में क्या है? कामना। तो जीने का भय छोड़ दिए, मरने का भय खत्म। जब तक है शरीर तब तक निर्वाह करना होगा। निर्वाह की वस्तुओं में भी संतोष की आवश्यकता है। संतोष नहीं है तो वहां भी भय। जो निर्वाहिक वस्तुओं में संतोष करना नहीं जानता वो सुखी जीवन नहीं जी सकता। हमेशा लगेगा ये, ये कम, ये कम, ये कम, ये कम, ये कम, लोभ बढ़ता जाएगा।
और लोभ बढ़ेगा तो भय तो बढ़ना ही बढ़ना है। तो ये खास बात यही है, दृश्य जो वस्तुएं हैं बाहर के, उनके प्रति राग जितना कम होता जाएगा उतना ही भय हमारा कम होता जाएगा। राग छोड़ दें, निर्भय होकर के जी, जी। गुरुदेव जी अक्सर कहा करते थे कि निर्भयता ही अमरता है। एक कविता भी है हृदय के गीत में निर्भयता के संबंध में, निर्भयता अमरता है, निर्भय होकर के जीना है। इसके लिए कामना कुछ नहीं करनी है। कबाले कहा गया कि कामना का आवश्यकता नहीं, जीने की भी कामना नहीं करना है। कामना करना क्या है, जी तो रहे हैं बस। जो काम करना चाहिए, सेवा और साधना, वो काम करते चले, वो भी निर्भय होकर के। निर्भय होकर के करने से काम बढ़िया होता है, उसमें डर नहीं रहता है। अब पहले से सोच भी रहे हैं कि बिगड़ जाएगा काम, तो बिगड़ना ही बिगड़ना है। निर्भय आदमी सेवा बढ़िया करेगा, निर्भय आदमी व्यवहार का काम बढ़िया करेगा, और निर्भय आदमी साधना भी बढ़िया करेगा। निर्भय हो जाओ, बिगाड़ना अपने ओर से कुछ भी नहीं है, बनाने की चेष्टा करनी है, लेकिन जो चीज़ बिगड़ने वाली है वो तो बिगड़ करके ही रहेगी। हम जानबूझकर ना बिगाड़ें बस। तो कुल बात मिला बात इतनी है, भय से मुक्त होना चाहते हैं तो कामना छोड़ दें। ये मिले वो मिले वो मिले वो मिले, जहाँ जहाँ जिसके जिसके लिए कामना होगी उसके उसके लिए भय होगा। निष्काम आदमी पूर्ण निर्भय हो जाता है, सकामी आदमी निर्भय नहीं होगा, हर समय उसके सिर पर भय सवार। तो कामना छोड़े, कामना छोड़ दे तो भय मिट गया, और भय ही मिट गया तो आदमी मानो जीते जी अमर है। यही काम हमको करना है बस।